हरे कृष्णा, आज की कहानी में प्रवेश करते हैं। दक्षिण भारत में पंचरंगा स्थल है। आदिरंगम श्रीरंगमपट्टनम, मध्यरंगम श्रीरंगम, अपलारंगम थिरुपेरनगर कोयलाड़ी, साथुरंगम कुंभकोणम और पंचरंगम थिरुइंदालूर। आदिरंगम श्रीरंगमपट्टनम में कावेरी नदी दो भागों में विभाजित हो जाती है और मंदिर में मिल जाती है। रंगनाथ स्वामी का मंदिर यहीं है। गौतम ऋषि जो सप्त ऋषियों में से एक हैं, उन्हें तावम में भगवान को भुजंग आसन में देखने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। मध्यरंगम जहाँ पर कावेरी नदी विभाजित होकर दोबारा मिलती है, उसको मध्यरंगा और अंतरंगम भी कहा जाता है। ये 108 दिव्य देशों में से पहला है जो दक्षिण में पूजन गसयनाथ और थिरुकोलम है। ये एकमात्र जगह है जहाँ सारे संतों ने मंगला आसन किया, केवल मधुरा कवि को छोड़कर। अपला रंगम एक छोटे से पर्वत पर स्थित है, इंदिरागिरी। यहाँ नदी विभाजित होती है। क्योंकि भगवान को ये पात्र उपमन्यु से मिला था तो इसको कटोरा भी कहा जाता है। यहाँ भगवान भुजंग आसन में बैठे पश्चिम की ओर देख रहे हैं। यहाँ इंद्र का अभिमान टूटा था और मार्कंडेय ऋषि ने अपने डर पर जीत पाई थी और राजा को श्राप दिया। साथु रंगम, यहाँ भगवान शंख, चक्र, धनुष लेकर पूर्व की ओर मुख कर कर दर्शन दे रहे हैं। पंचरंगम, कावेरी के तट पर स्थित थिरुइंदालूर को पंचरंगम या अंतरंगम के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ भगवान पूर्व की ओर मुख करके दर्शन दे रहे हैं। कहा जाता है परिमल रंगनाथन थिरुवती में इमदराजन और सम्राट अम्बरीश बैठे पूजा कर रहे हैं। यहाँ चंद्रमा को श्राप मिला था, इसलिए इसको थिरुइंदालूर भी कहा जाता है। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।